हेलो, गुड इवनिंग स्टुडेंट्स, मैं संदीब आपका स्वावित करता हूँ अपने यूटूब चैनल मैथ ओन टिप्स में आज की वीडियो में हम फ्रिक्शन से रिलेटिड कुछ डूल से हैं जो याद रख लेगें, ठीक है? तो पहला रूल समारा कहता है जो बाते हैं आपको याद रखने हैं अपने माइड के अथा, ठीक है? यदि आपका लूमिनेटर और दिनॉमिनेटर दोनों की में लुग या सेन थे, ठीक है? तो हमारे तो फ्रिक्शन की जो बहल दोएगी वह बन आएगी जैसे की फोर बाय, फोर फोर बन जाब फोर ठीक है? ठीक है? ठीक है? नुमिनेटर भी सेम और दिनॉमिनेटर भी सेम तो हमारे पास में वन आएगी जैसे इसकी वैलू काई, यानि कि आपका जो नुमिनेटर है और जो नुमिनेटर है यादि दौनों की वैलू सेम है तो आपके फ्रिक्शन की वैलू भी क्या होगी? बन ले रहे? सेकिंड क्या कहता है? सेकिंड यादि आपका जो नुमिनेटर है उसकी वैलू जीरो है और जो नुमिनेटर है उसकी वैलू जीरो के बराबर नहीं है तो फ्रिक्शन की वैलू भी जीरो के बराबर नहीं है तो इसकी वैलू जाग इसकी वैलू जीरो के बराबर नहीं है तो इसकी वैलू जाग इसकी वैलू जीरो के बराबर नहीं है तो इसकी वैलू जीरो के बराबर नहीं है तो इसकी वैलू जीरो के बराबर नहीं है तो तो आपको यह बात रखनी है पर जीरो को यदि आप किसी भी संख्या से डिवाइड करते हैं तो इसकी वेलू क्या रहेगी इसकी वेलू होएगी जीरो है क्लियर है कि थर्ड यहीं डिनोमीनेटर पहले ने क्या इनकी वेलू जीरो है यानि कि आपका अंस की वेलू जीरो थे आपका यह उसकी वेलू जीरो है और n take any value और n की कोई भी value है ठीक है then the friction infinitive हो का ठीक है तब friction का एगा infinitive हो जैसे की 1y में 0 ठीक है 131y में 0 ठीक है 111y में 0 ठीक है यदि हम किसी भी संख्या को 0 से भाब करते हैं पहले बार रूर में क्या था यदि 0 को हम किसी संख्या से भाब करते हैं अब क्या किसी संख्या को 0 से भाब करते हैं तो उसकी बज़ कहाएगी infinitive होई है इलिए ना नमबर फोर पर आपता है when D and N are multiplied and divided by the same number than the value of friction remaining unchanged, ठीक है, यह कहरा है यह आपका जो numerator है और आपका जो denominator है, ठीक है, उसको हम same value से multiply करते हैं और same value से divided करते हैं तो उसकी value कोई change नहीं होगा ठीक है, जैसे कि 4 by 5 है, जैसे मैं इसको एक से multiply करता हूँ और एक से ही divide करता हूँ, तो 4 by 5 आएगा, यदि 3 by 7 है, यदि मैं इसको 2 से multiply करता हूँ और denominator को भी 2 से multiply करता हूँ, 3 दोनी 6, 7 दोनी 14, 2 तीए 6, 2 सते 14, 3 दोनी 7, कोई change हुआ इसकी value में, नहीं होगा सेम रही, ठीक है ठीक है, इससे यह कट जाएगा, ती multiply जाएगा, ठीक है, कोई change हुई नहीं है, ठीक है, तो first में मैं क्या बोला है इसने, when d and n are multiply, यानि कि जो denominator है, और denominator है, उसको हम यह multiply करते हैं, और या फिर divide करते हैं, same ही संख्या से, ठीक है, तो उसकी तो value होती है, वो change नहीं होती है, clear है अभी कह रहा है, if fifth में, if n and d, आपको denominator है, वो और जो denominator है, यानि कि 5 है, वो और जो आ रहा है, अक का आ रहा है, ठीक है, उन में कोई भी common factor नहीं है, कोई भी common factor नहीं है, ठीक है, जैसे कि 4 के 5 है, ठीक है, इन दोन में कोई भी common factor नहीं है, ठीक है, तो यह क्या रहा है, अभी यह friction की, यानि इस band की, क्या है, इसकी सबसे छोटी trumps है, lowest trumps, सबसे छोटी, ठीक है, जैसे कि मेरे पास 21 में 30 है, ठीक है, अब इसमें क्या है, 2 into 10, 10 common friction है, दोनों में 10 है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, सबसे, 20 अपउन में 30 है, यहिजि में 2 को 10 से मिल्टिप्लाई करों, राचर पुन्टि आएगा, निचे वाड़े 3 है, इसको में 10 से मिल्टिप्लाई करों, तो 30 आएगा, ठीक है, तो 10 है, ठीक है, इन दोनों से यह दो कट है, तो मेरे पास कहा 2 of 1 में 3, इन में common factor कहा है, इन में कोई common factor नहीं है, तिरफ 1 को छोड़ के, मैं 2 को यदि मैं 1 से multiply करता हूँ, तो 2 आता है, और 3 को मैं 1 से multiply करता हूँ, तो भी मारा 3 आता है, 2 by 3, तो यह क्या हो गया है, यह lowest term हो ठीक है, इस friction की lowest term 1, 2 by 3, ठीक है, नेक्स है हमारा है, ठीक है, to multiply friction, इसे friction को बिनों को multiply करते हैं, दो यह दो से ज़्यादा ही होगी, multiply करेंगे तो, ठीक है, जैसे कि मेरे पास है, 4 by 45 है, और 3 by 7, यह मेरे पास 2 friction है, मुझे इसको multiply करना है, तो multiply करने की मुझे क्या करना परेगा, जो denominator है, उन दो की multiply करने की होती है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो यह कंडिशनी आज रख नहीं है, multiply करते समय, बिनों की जब मुझे करते हैं, तो में क्या करना है, अन्स की अन्स के साथ multiply करनी है, और हर की हर की साथ में multiply करनी है, clear है, अब आते हम seventh number, for addition to subtraction of friction, ठीक है, यदि हम विनों को जोड रहे हैं, या फिर गटा रहे हैं, ठीक है, उसका condition आपको क्या करना है, आपको यह देखाए भी यदि उनके denominator, यानंकि उनके हर की value वो same है, सर्थी की, clear है? जीतनी भी आप बिने हैं, उनको add कर रहे है, ठीक है? अर उनके हर की value same है, हर को आपको एक बार लिखना है, यह दिनोमिनों को आपको एक बार लिखना है, उसके बाद आपको क्या कर ना है? जो आपके पास निमिनेटर की वैलू है जाएंट की वैलू है जितनी भी ऐंट में आपको जो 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 क्या करद ीख ढ़िए उन्स की में उन्स की अड़र करेंगे आट की पार की पूछ रहा तो आपको एक जाजहेगी जाए साजी बटे बाच प्रलसमी साथ पसे पाँच, प्रलसमी चाह पके बास्च, प्रलसमी चाह पको जोड़ देखेंगे 3, plus 7, plus 6, plus mean 4, ठीक है, 3 and 7, 10, 10 and 6, 16, 16 and 4, 20, अपोई में 5, ठीक है, 5 and 5, 520, तो मारग 4, इस तरी की सबको इसको जोड़ना है, ठीक है, इसको पर लिखेंगे, उपद जोगी संख्या है, येधि पलस में पूल सके तो आपको पलस करते नहीं, येधि मैनस में पूल सके तो उपके घटा दे, ठीक है, यह तो था यह आपके डिनोमेटेटर्स सेम हो यह तो था कि आपके जो आपके डिनोमेटेटर्स है उनकी वैलू सेम है यह वह ही अलग लग होगी तो वह तो उसका डिश्म में आपको क्या करना है जिसे कि 3 by 5 वाल सेम ठीक है कर की गणुद की वैलू अलग अलग है और अंस की वैलू वह भी अलग लगा तो आपको क्या करना 5% का ले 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 ना है य्वा और स्यंका ilsim रेका. इनका ilsimрий्रत र अएकाCommun 35 इन र फेर 1 धूर मुल्टिप्लाइ्न के मिल्टिप्लाइख देने हैं और फिर 3 डोर मुल्टिप्ला दूर आने श्रेस यह स्वाइगा, 2 टेयों 5 इस धूर नों के 20 पहरी आने है बीस और इतीस एकतारीस बढ़िए बढ़िए फैर्टीस एक सही शै बढ़िए फैर्टीस अब कटता है तो काट दीजिए नहीं कट रहा है तो यह बारा निसा जाएगा यह फ्रिक्शन से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स थे जो आपको याद रखने हैं आई हो आपको यह वीडियो पसंद में आई होगी यह पसंद में आई है तो आप इसे एपने फ्रेंट्स के साथ शेयर करें लाइक करें और यादि आपको इस वीडियो के रिगार्डिंग सब्सक्राइब करते हैं ठीक है थैंक्स फर वाचिंग माई यूट्यूब चैनल